हले ओर्वर्वन मैं हो अंच्वारे चैज और आप मेरे साथ देख रहे हैं लद्वाई कूछ इस तरीके का हमारे पास यहाँ पर पीटेज है जैसके आपको नज़रार रहोगा, जो हमारे पास आज का टास्क होने वाई कुछ इस तरीके का टास्क है जो यहां पर आपको इस ट्रेप या वायर दिख रहा है इस वायर को हमें इस सौट से रिमूब करना है तो इस सौट को रिमूब करना है सौरी इस वायर को हमें यहां पर रिमूब करना है लेकिन हमारे पास चैलेंज क्या है और जो नया हम कुछ लर्न करने वाले क्या होने वाले हैं तो अगर इस बोट पर ही आपने डालेंगे यहां पर यह बोट आपको पूरी तरीके से साब दिख रहे हैं लेकि नेक्स फ्रेम से मैं जैसे ही में जाता हूं यहां पर पूरी तरीके से एक motion blur का effect मिल जाता है देखें यहां पर यहां पर यहां पर आपको motion blur मिलेगा नेक्स फ्रेम पर यही हमारा पूरी तरीके से होने वाला है तो कैसे क्लीन करेंगे वह सारी step by step चीज़े देख लेंगे तो मैंने यहां पर थोड़ा सा clean up करा हुआ हूँ है एक नजर आपको दिखा देता हूं तो मैंने यहां पूरी तरीके से यहां पर यहां पर देख रहे हैं तो मैंने पूरी तरीके से नहीं करें मैंने कुछ ही नहीं पर रिमूप करें हुए हैं देख रहा था एकुछली कैसे होगा थोड़ी से श्रेप यहां भी बच गई है बट step by step मैं आपको दिखांग और कैसे आप रिमुप कर सकत हैं जो य कर देता हूं देखें यह मेरी उरिजिनल पूटिज है जैसा कि आपको नजारा रहा होगा तो इसमें एक चीज आपको ध्यान देने वाली बात क्या है यहाँ पर आप किसी पट्रोली चैनल में जा सकते हैं जैसे ही चैनल पर जाते हैं देखें बहुत सारा यहाँ पर आपको जाता है एक तरीका से काम होगा तो सबसे पहले हमाइर हमाई अपनी पूरच को डिइ कर लेना उसके बाद हम 20 व debating करना तो इवे बात करेंगे मैंने जो परफॉर्म किया देखिए मैंने ऐसा कुछ डी ग्रेंड करने के बाद परफॉर्म किये ऊरिजिनल फूर्टेज पर नहीं करा हुआ है तो degrain आप कैसे कर सकते, degrain के लिए आपको nuke पे जाना पड़ेगा, जो industry का process है कि आपको कहा जाना पड़ेगा, आपको nuke पे जाके degrain करना है, वापस यहाँ पे लेके आना है, उसके बाद यहाँ पे paint work को perform करना है, और degrain के बारे में already कई सारे हमने tools किये थे, बट एक brief में एक छोटा सा time लेके मैं आपको पहले दिखा देता हूँ, कैसे आप degrain कर सकते हैं, उसके बाद हम अपना paint work का जो आगे का process रहेगा, उसको perform करेंगे, तो अभी वापस से आजाते हैं, देखे, हम आजाते हैं अपने nuke file में, तो already जो मैंने किया है, बहुत छोटा सा काम है, यहाँ पे सिर्फ हमने denoise node लगाया और इसको render कर दिया, क्योंकि जो इसकी grain है, बहुत आसानी से remove हो रही है, तो क्या करना है आपको, tap press करना है, यहाँ से लेना denoise node, और इसको source से connect कर देना है, और यहाँ से view कर लेना है, जैसे आप view करेंगे, थोड़ा से drop down करके आपको द remove होके आगई, यहाँ से normal कर देते हैं अपनी footage को, और यहाँ से मैं कर देता हूं, वापस से, अगर A और B करेंगे, तो आपको फर्क automatic ही समझ में आ जाएगा, थोड़ा सा इसको देखने के आसानी हो, तो इसलिए ऐसा कर लेते हैं, अभी आपको नजर आएगा, देखे, यह से मेरी grains पूरी तरीके से remove हो के आ गई है, grain remove होने के बाद, आपको simply right node लगाना है, और render कर लेना है, उसके बाद अपनी footage को, आपको open करना है, sillout के अंदर, एक चीज और बता दूँ, यह denoise related, हमने वीडियो, जो पूरे detail वीडियो, अगर आप देखना चाहते है, denoise को कैसे परफॉर्म करना है, new के अंदर, तो already उसके बारे में, मैंने tutorial create किये है, तो आप मेरे channel पर जाके उसको widget कर सकते हैं, तो already अभी तक आपको समझ में आ गया, denoise कैसे करना है, अभी वापस चलते हैं, अपने silhouette file में, तो देखिए, हम आ जाते हैं, अपनी silhouette file में, तो देखिए, यहां पर हमें कुछ perform करना है, तो सबसे पहले मैं बोलता है, हम आपको अपने sort को analyze करना है, थोड़ा read करना है अपने sort को, और एक छोटा सा आपको plan create करना है, कि अपने sort को हम कैसे करेंगे, तो यहां पर मैं play कर देता हूँ, अब यह जाएस बात है, इसमें motion blur वाला sort है, त चलिए search करते हैं, तो already मैंने थोड़ा सा ढूड़ा हुआ, तो मुझे पता है, आप एक बार कुछ से analyze करेंगे, तो आपको पता चलेगा, तो जो frame number 120 frame से यहां पर देख पाएंगे, यहां पर बहुत सारा reference भी है, यहां पर और यह पूरी तरीके से frame भी sharp है, तो हम यहां प mechanic कर लिया है, अभी हमें जो उपर काम करना है, हम clone tool पर उपर काम करने वाले है, तो आपको clone tool हमने यहां पर select कर लिया है, ओके, अभी next क्या करना है, आपको setting कर ले नहीं है, यहां पर alpha कर लेना है, फोर round की जगह यहां पर output कर लेना है, यह तो basic सा आपको करी लेना है, उसक इसके लिए कई सारे टूट्रोल्स पर हमने अल्रेडी क्रिएट करें थे पहले जो क्लोन टूल की प्रेक्टिस तो अभी तक हमारी सीरीज को अगर फॉलो कर रहा है जो मैं इस बाइट कर रहा हूं अरौंड यह मेरा 6 वीडियो इसी लाउट का और तो आपको यह तो पता ही हो होने वाला है तो मेक से ओर कि इस वीडियो को कंटियून देखते रहे हो सकता है आप करें तो आपको समझ में ना आए तो या तो आप इतना ही है तो फूटेज को डाउनलोड करके प्रेक्टिस भी स्टार्ट कर सकते हैं बट यह दो 10-15 मिनिट है अगर आप देखते हैं तो मेक से ओर की एक एक जो टाइम रहेगा आपको वर्थ होने वाला है आपके जो आउटपुट लेके आएंगे उसमें अभी देखे मैं यहां पेंट कर रहा हूं तो देखे यहां पर डार्क स्पोर्ट और ऐसा कुछा रहा है तो इसके लिए हम कर क्या सकते हैं देखे हमने अ आगे डालना चाहूं देखें तो आपको ऐसा कुछ ड्रैक करकर के अपनी प्लेट को क्रियेट कर सकते हैं क्योंकि हमें कोई रेफ्रेंस मिल नहीं रहा है यहां पर हमें कलर उसको मैच कर रखना है अपने को ऐसा कुछ मिल गए अगर वन और टू प्रेस करेंगे देखी आपको आउट्वूट भी नजर आ जाएगा तो ड्रैक पूल काफी बड़ी है द्रैक तूल का भी आप यूज करके देखें एक बार देखे, drag tool का ही यूज़ कर रहा हूँ एक बा left से ले रहा हूँ, एक बा right से ले रहा हूँ और हम इसको करते जा रहा है तो drag tool का हमने अभी तक जो इस्तेमाल कैसे करना है वो नहीं बताया था तो अभी यहां से आपको पता चल जाएगा कि कैसे आपको यूज़ करना है देखे, अब drag tool का मैंने यूज़ करके यहां clean तो कर लिया बट एक hard safe ऐसी आपको नजर आ रही होगी यहां पर देखे तो इसको कैसे करना है, तो इसके लिए हमारे पास है blur tool blur tool का यूज़ काफी जो करें, बहुत सूंच समझी करें क्योंकि opposite value हमेशा कम से कम रखें जब इसका यूज़ करें अब मैं blur tool का यूज़ कर रहा हूँ, थोड़ा से यहां से click and click कर रहा हूँ अब देखे, जैसे blur tool का हमने यूज़ करा हुआ है, वो वाली problem पूरी तरीके से यहां पर solve होके आ गई है आपको देखे, एक बाद नजर डाल लीजे, तो अभी क्या करता हूँ, same process follow करना है, मैं कभी clone tool का यूज़ करूँगा, blur tool का यूज़ करूँगा और drag tool का यूज़ करूँगा, और यह पूरे को clean करने वाला हूँ, तो अभी वापस से मैं clone tool में आ जाता हूँ, जायर सी बात है, offset की value 100 कर देता हूँ और clean करना, start कर लेता हूँ, अभी हम vote क्यों clean करेंगे, प्रस के size को छोटा करना है, और इसका clean up को start करना है, ऐसा कुछ, ऐसा कुछ clean कर रहा हूँ मैं, तो अभी क्या करता हूँ, ज्यादा time ने waste करते हूए, मैं पूरी तरीके से यह जो frame है, single frame जो है, इसका plate 100% create करता हूँ यह plate create होने के बाद, जब final output होगा, उसके बाद मैं आपको बिलता हूँ, ओके जैसा कि अभी आपको नजर आ रहा है, हमने एक जो single frame था, पूरी तरीके से यहाँ पे clean कर लिया, जैसा कि आप देख पा रहा है, अगर यहाँ पे AB की बाग करें, तो ऐसा कुछ हमारा AB हो जात है, तो सबसे पहले हमें क्या करना है, देखे, हमें क्या करना है, पहले हम इसको divide करेंगे, कहां पे हम यह boat और यह ground को पहले match करते ही चले, उसके बाद हम clean करने वाले हैं, इस ground के पार्ट को, तो आते हैं अपनी next frame पे, next frame पे आनेक बात देखे, first frame पे हमें पूरी तरीके से साप reference मिल रहा था, next frame पे आते ही, हमें जो मिल रहा है, blur हो जा रहा है, तो सबसे पहले आप क्या कर लेना है, जो हम reference यहाँ पे ले रहे है, 120 नमबर के frame से ले रहे है, तो frame नमबर आपको select कर लेना है, 120, और यहाँ पे on-off कर सकते हैं, ऐसा check करने के लिए, तो मैं यहाँ प करके अपने board के around रख लेना है, क्योंकि हम board को paint करने वाले है, यहाँ पे हमारा blur है, यहाँ पे हमारा start होने वाला है, तो आपको आना है gradient filters में, यहाँ पे आपको blur का option मिल जाता है, तो ऐसा कुछ आपको option मिल लेगा, आपको जो lock है, उसको तोड़ लेना है, अभी जो blur हो यहाँ पे, तो हमारे जो blur की value है, almost match होके आ गई है, तो यहाँ पे हमें match होके आ गया है, तो इसको हम clean कर लेते हैं, अभी opacity की value 100% में कर देता हूं, पीछ में हमने कम किया था, तो यह मैंने यहाँ पे clean कर लिया, अभी देखिए यह वाला part भी हमारा mostly match होके आ रहा है, ओके देखिए यह वाला frame हमने पूरी तरीके से यहाँ पे clean कर लिया है, यहाँ पे आगे पीछी करके देख सकते हैं, इसका कैसे करना है वो भी दिखाता हूं, अभी वाला frame और यह frame आपस में blur भी पूरी तरीके से match हो रहा है, तो अगर अभी मैं यहाँ पे caps lock करूँगा, यह blur अधर की value बढ़ जाएगे, तो अभी क्या करना है, इसको वापस से कर देना है reset, अभी इसको वापस से match कर लेना है, drop down करना है, देखे, जो boat है, हमारे यहाँ पे match हो गया, तो वापस से paint कर लेना है, देखे, एक frame जब आप create कर लेते हैं, जो आपका next वाला process होता है, काफी आसान हो जाता है काम करने के लिए, यह हमने कर लिया, वापस से next frame पर जाते हैं, यहाँ से पूरी तरीके से कर देख पाएंगे, हमें hard reference मिल रहा है, यहाँ पर पूर सार फ्रेम है, तो अभी इसके लिए reference कहा से लेंगे, जिस frame पर हमने plate करी हुई थी, क्योंकि पूरी तरी क्लोन पर आते हैं, हम आते हैं 120 पर, अभी इसको आपस से match कर लेना है, ओके, थोड़ा डाउन करते हैं, अभी देखे, यह match कर लिया, थोड़ा से rotation हो रहा है, तो W प्रेस करना है, और arrow key से इस position को भी match कर लेना है, देखे, यह position मेरी around कुई तरीके से match हो गई है, तो अभी ह हम इसको clean कर लेते हैं, तो यह part मेरा clean हो गया है, तो अभी 4 frame है इधर के clean किये, तो यहां से सारी चीज़े थी जो आपको समझ में आने चाहिए, तो आ गई होगी, अभी हम आ जाते हैं अपने ground वाले portion पे, ओके, ground के portion को कैसे करना है, तो next frame पे आते हैं, अभी reference number जो ले रह से, caps lock के स्वाथ on आप करके, इसको match करवा ले, यहां पे रोटेट किया था, इसको reset कर लेते हैं, अभी देखिए, एक चीज़ यहां पे नजर आ रही होगी, यह थोड़ा सा scale भी हो रहा था, scale down यहां से कर सकते हैं, वापस से match करवाएं, और जो मैं कर रहा हूं, इसमें थ कोड़ी से आपको practice की जरूरत पढ़ने वाली है, तो इसलिए आप tension ना ले, अगर problem आ रही, तो कोई दिक्कत नहीं, वापस से आ जाते हैं, vertically इसको कर लेते हैं, और इसमें देखिए, अभी हम थोड़ा से motion add करेंगे, कहां पे आएंगे, वापस से blur में आते हैं, इसको तो अभी इसको reset कर लें, देखिए, कापी सारे options हम use कर रहे हैं, mainly आपको क्या करना है, practice करना है, सारे काम आपके आसान हो जाने वाले हैं, अभी इसको match कर वाले हैं, अब देखिए, ground हम match कर रहे हैं, यह नहीं match हो रहा है, हमें चलेगा, only हमारा जो ground का part है, वो match होना चाहिए, देखिए, यह frame हमने paint कर लिया है, अभी हमें जाना है, अपने next frame पे जाना है paint करते हुए, यहाँ पे आजाते हैं next frame पे, अब यह वाला हमारा hard frame है, तो reference कहां से लेंगे, 120 number के frame से हम reference लेने वाले हैं, तो आपस यहाँ पे आते हैं, हम reference number 120 डाल देंगे, और इसको आपस में हम match करवा लेंगे, यह थोड़ा सा आपको match करवाने में, टप तो नहीं जाएगा, बट थोड़ा सा tricky होने वाला है, देखिए, यह match हो रहा, डबली पेर्स करें, थोड़ा सा इसको rotation अपने recording fix कर लें, अभी देखिए, scale की value और कम करने पड़ेगी, थोड़ा और drop down करेंगे यह देखिए, पूरी तरीके से यहां पर match होके आगया, एक बार देखिए, यहां paint करके देख लेते हैं, देखिए, हमने paint किया है, यहां पर match नहीं हो रहा, पूरी तरीके से 1 और 2 प्रेस करूंगा, देखिए, तो इसको हम क्या करते हैं, अभी थोड़ी दिर के लिए आप के पास यह erase tool है, इसको आप remove कर लें, मैस तो हमारा high है, वापस से आजाते है clone tool में, इसको caps lock, और यहां पर मैं एक wipe ले लेता हूँ, अभी हो क्या रहा देखिए, यहां पर इनकी lighting नहीं match हो रही, तो lighting कैसे match करेंगी, वापस से आपको gradient filters में आ जाना है, हम gain की value को increase और decrease भ 9.5, तो यह value को मैंने थोड़ा कम किया, जैसे हैं आप कम करते हैं, यहां पर देखिए, आपको reference यह match होने लाएगा, थोड़ा से इसको around करके देख लें, यहां पर थोड़ा match करवा कर देख लें, पूरी तरीके से match हो रहा है कि नहीं हो रहा, अगर आप नहीं satisfied हैं, तो य आप देखेंगे, पूरी तरीके से आपको match होने वाला है, तो चार फ्रेम मेंने आपको भी paint करके दिखाएगा कैसे आप करना, same process आपको step by step सारे फ्रेम में करते जाना है, और आपका sort थोड़ी देर में complete होके जाने वाला है, कुछ इस तरीके से, आपका sort पूरी तरीके से complete हो जाएगा, तो ऐसा कुछ आप कर सकते हैं, बहुत ही कम आप time लेंगे, और सारी चीज़ें आपको समझ में आ जाएगी, make sure कि आज मैंने छोटी छोटी चीज़ें आपको add करी थी, जो exercise मैंने आज आपको दी है, ये exercise करके देखें, तो इस से आपकी जो skill set है paint की कापी अ नहीं खतम करते हैं, मिलेंगे अपने इस class में, तब तक के लिए, bye bye see you, ख्याल रखे अपना